दिस इस आर इविस क्लास अप तो आर लास्ट क्लास वी है कंप्लिटेड कैश नंबर वन और कैश नंबर थी सो तुड़े कैश नंबर तू इस मार्क ओन ए वर्ड मेप वर्ड के मैप में आपको मार्क करना है कि कौन सी जगे कहां पर है इंडिया, औस्ट्रेलिया, इंडियन आउशन और पेसिफिक आउशन यह चारो आपको मार्क करना है इस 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 मेप ओफ वर्ड ओके तो आपको इस मेप में मार्क करना है that where is india i can see here india pacific ocean australia indian ocean like this so this is your homework you have to find out आपको ये find out करने है उसमें और उसके बाद आपको वहां mark करना है okay so today we will start our last question of this chapter question number 4 page number 13 fill in the blanks to complete the following sentence blanks को fill कीजिए और sentence को complete कीजिए the earth's blank is slightly tilted earth का प्रत्री का क्या थोड़ा जुखा हुआ है आक्सिस अक्ष इस प्रत्री का अक्ष थोड़ा जुखा हुआ है ना तो blank में क्या आएगा आक्सिस दा नौर्थ पॉल आफ दे एर्थ पॉइंट्स ओल्मोस्ट डारेक्ली टूदे जो नौर्थ पॉल है वेप एर्थ को डारेक्ली किदर पॉइंट करता है नौर्थन हैमिस्पेर मतलब उतरी गोलार्थ की तरफ एक कमपास इस यूज़ फोर नेविगेशन एड कैन बी यूज़ दूरिंग दे डे ऐस वेल आस नाइट एक कमपास जो कमपास है जो दिशा सुचक यंत्र है व्या किसलिए यूज़ ओता है navigation अपने को रासता दिखाने के लिए and can be used और यूज़ में आ सकता है during the day, day में as well as night और वैसे ही दिन में भी काम आता है और रात में भी काम आता है ओके तो इस ब्लैंक में क्या आएगा नेविगेशन नेक्स्ट दे एक्वेटर इस एन इमेजनरी होरिजोंटल लाइन देट गॉस अराउंड दे मिडल ओफ दे आर्थ एक्वेटर मतलब भूमध्य रेखा जो प्रत्वी के बिलकुल मिडल में एक इमेजनरी लाइन है इस एन इमेजनरी होरिजोंटल लाइन देट गॉस अराउंड दे मिडल ओफ दे आर्थ जो प्रत्वी के बिलकुल मिडल में जो लाइन है इमेजनरी उसको अपन क्या बोलते है एक्वेटर भूमध्य रेखा ए वर्टिकल इमेजनरी लाइन इसको अपन क्या बोलते है इसको अपन क्या बोलते है प्राइम मेरिजियन देशा अंतर रेखाएं डिवाइस दे आर्थ इंटो दे इस्टर हैमिस्पेर और वैस्टर हैमिस्पेर इस्टर और वैस्टर दो पार्ट में डिवाइड करती है ना प्राइम मेरिडियन लाइन इन मैप इस अ फ्लैट ड्रॉइंग ऑफ दे अर्थ और और अनी पार्ट ऑफ दे अर्थ इन मैप एक मैप क्या करता है एक मानचितर क्या करता है is a flat drawing, एक ऐसी drawing होती है of the earth or any part of the earth जो map होता है वह अर्थ का भी हो सकता है और अर्थ की किसी भी part का हो सकता है जैसे world का map भी होता है इंडिया का भी होता है और राजस्थान का भी होता है तो किसी भी part का भी map हो सकता है और all over the earth का भी map हो सकता है जबकि globe all over the earth का ही होता है Maps have a key or a legend that shows symbols on the map These symbols stand for actual places Maps क्या show करते हैं, map में कौन-कौन से symbols show होते हैं Key or legend, जो side में दिये होते हैं Here we can see this, this is the key And symbols east west north south like that तो यह सब क्या show करते हैं Show करते हैं actual places The actual place कौन से कहां पर है The south pole is to the south of the equator South pole कहां है, equator भूमद्द रेखा के south में है The northern hemisphere is nearest to the northern pole जो northern hemisphere है, जो उत्री गोलार्द है वह किसके nearest किसके पास में है, north pole के पास में है Okay, so fill the blanks in your book And today your chapter first, Globes and Maps is complete So, read it again, learn it, learn the questions and answers of this chapter Okay